दोस्तों, मैं अपने universal amplifier पे जब पेन ड्राइव लगा के सॉन्ग प्ले करता हूँ तो ये डिटेक्ट करने में थोड़ा सा प्रॉब्लम करता है। हालाँकि साउंड किंग में जैसे ही मैं पेन ड्राइव को यूज़ करता हूँ यूएसबी को यूज़ करता हूँ, तुरंत वो डिटेक्ट करके अच्छे से काम करने लग जाता है। तो ये भी एक इसमें प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम तो नहीं है दोस्तों, बस थोड़ी सी क्वालिटी जो है उतनी सुपीरियर नहीं है साउंड किंग के जितनी जितनी साउंड किंग की सुपीरियर है। हालाँकि मैं गलत कंपेयर कर रहा हूँ, मुझे कंपेयर नहीं करना चाहिए इसके साथ इसको, क्योंकि कीमत ज़्यादा ले रहा है, डबल वाट दे रहा है, बट क्वालिटी भी इसकी डबल अच्छी है इसके मुकाबले। और ये भी amplifier जो है अपनी कीमत के हिसाब से हमें जो क्वालिटी इसको देनी चाहिए उस हिसाब की इसने दे रखी है क्वालिटी। बट मैं बता रहा हूँ आप लोगों को अपना प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस कि मैं क्या फेस करता हूँ इसके साथ। जैसे ही मैं इसको लगाऊँगा तो ये कभी-कभी काफ़ी देर बाद जाके डिडक्ट करता है। ये देखिए, मैंने आप लोगों के सामने इसको लगा दिया है अभी। अभी तक इसने इसको रीड नहीं किया है। अभी वहीं साउंड किंग के amplifier पे मैं आप लोगों को लगा के दिखाता हूँ।
Bluetooth mode. USB driver mode.
इसने डिटेक्ट कर लिया और गाना चालू भी हो गया है ऑटोमेटिक। हालाँकि universal के amplifier पे भी ऐसा ही होना चाहिए, जैसे ही मैं इसको लगाता हूँ तो ये डिडक्ट हो जानी चाहिए और चल जानी चाहिए। चलिए इसका मोड भी मैं ऑटोमेटिकली सेलेक्ट करके देख लेता हूँ। ये जो मोड वाला स्विच है ये भी इतना अच्छा काम नहीं करता है, मोड का जो स्विच है,
FM mode. Bluetooth mode.
जबकि universal के ये सॉरी साउंड किंग के amplifier का मोड वाला स्विच बहुत अच्छे से काम कर लेता है। ये देखिए Bluetooth आया, इसमें एफएम आ गया है,
FM mode.
ये दो ही मोड आ रहे हैं
Bluetooth mode.
और ये डिडक्ट नहीं कर रहा है। आपके सामने आपने देखा कि इसमें जैसे ही मैंने एक बार लगाया साउंड किंग में, तुरंत उसने डिटेक्ट करके सॉन्ग प्ले करना चालू कर दिया, लेकिन इसने अभी तक नहीं किया है। अभी देखिए मैं इसको दोबारा से हिलाऊंगा, कुछ लगाऊंगा, तब जाके ये कहीं डिडक्ट करेगा।
Play by USB drive.
ये देखिए दोस्तों, अब ये काफ़ी देर बाद इसने डिटेक्ट किया है। हालांकि जो सॉन्ग इसमें प्ले हो रहा है वो कॉपीराइट है, इसलिए मैं इसको बंद कर देता हूँ। अभी ये देखिए प्ले करने लग गया है। मुझे बंद, बंद करना पड़ा है amplifier क्योंकि कॉपीराइट सॉन्ग इसमें प्ले हो गया। तो कितनी देर बाद जाके इसने इस पेन ड्राइव को, यूएसबी को डिटेक्ट किया है, जबकि आपके सामने साउंड किंग ने तुरंत एक ही बार में इसको डिटेक्ट कर लिया और प्ले करने लग गया। तो ये क्वालिटी का डिफरेंस है। आ, कुछ और भी डिफरेंस है, मैं आपको बताऊं। चलिए मैं आपको कंटिन्यू बाद में भी बताऊंगा। काफ़ी कुछ पॉइंट हैं जो मेरे को पिछले एक साल के दौरान इनको यूज़ करते हुए पता चले हैं। बाकी ये amplifier अच्छा है। एक चीज़ और मैं आप लोगों को बोलना चाहता हूँ, ये universal का amplifier ऑनलाइन नहीं मिलता है और बहुत सारे बंदे जो हैं इसको ख़रीदना चाहते हैं। मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप प्लीज़ बताइए कि इस amplifier का क्या ऑप्शन है ऑनलाइन अवेलेबल है जो हमें ऑनलाइन मिल जाए और सेम इसी टाइप का amplifier हो जिसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी हो, वो हम अपने दोस्तों के साथ शेयर करेंगे। आप में से बहुत सारे लोगों के पास amplifier होगा भी या आप लोगों को नॉलेज होगी, तो प्लीज़ इसके जैसा universal के जैसा amplifier जिसकी कीमत कोई दो ढाई तीन हज़ार रुपये का कोई amplifier हो, fifty plus fifty hundred watt का amplifier हो और ये फीचर्स मिलते हों, इसमें तीस पचपन transistor लगे हुए हैं, तो ऐसा ही कोई amplifier सजेस्ट कीजिए, वो सब लो-, दोस्तों के साथ हम शेयर करेंगे। जैसे ही आप बताओगे मैं भी उसको सर्च मारूंगा और लोगों को बताऊंगा, क्योंकि काफ़ी लोग हैं इसके बारे में पूछते हैं। आ, मुझे ये भी बोलते हैं कि आप कोरियर कर दीजिए, हमें ये चाहिए, और ऐसा मैं नहीं कर पाऊँगा क्योंकि कोरियर करके तो कॉस्ट ज़्यादा हो जाएगी। लोकल मार्केट में अवेलेबल हो जाए तो काफ़ी अच्छा है, वहाँ से लोग ख़रीद लें तो उनको काफ़ी कम पड़ेगा। तो प्लीज़ आप बताइए कि क्या आप ऐसा कोई amplifier जानते हैं? ओके दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.